Hey guys, welcome to physics in playground. अब भी देखेंगे हम लोग इम्पोर्टेंट डिस्कवरी और साइंटिस्ट के नेम, ठीक है डॉक्टर साहब। तो देखो डॉक्टर साहब, एक बात पहले क्लियर कर देता हूँ मैं, एनटीए वाले जो है अभी साइंटिस्ट के नेम बड़े पूछ रहे हैं और पिछले साल भी बताया था भैया पढ़ के चले जाना अच्छे से, जितने भी इनहेरिटेंस में दे रखे हैं वही पूछा जाएगा। तो ये एक बार में मैंने सारा कवर कर दिया, इसके बाहर नहीं जाएगा, सारे जितने इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट के नेम थे बता दिया, ठीक है। तो 2015 में पूछा था, वही 2016 में पूछा, वही 2020 में पूछा, सिर्फ नेम चेंज कर दिया। नेम मतलब एक्सपेरिमेंट का नेम चेंज कर दिया, बाकी साइंटिस्ट थे वो सेम ही थे। थॉमस हंट मॉर्गन नाम के एक साइंटिस्ट है जिन्होंने लिंकेज दिया था और जिन्होंने एक्सपेरिमेंटल प्रूफ दिया था that chromosomal theory of inheritance, ठीक है, that is chromosomal theory of inheritance. अरे वो ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर को जो यूज़ किया था, ठीक है, इनहेरिटेंस में जो मैंने बताया था आप लोगों को, वही पूछा गया था। तो अभी हम लोग फटाफट देखते हैं एक एक करके, सारा देख लेते हैं और सारा अच्छे से याद कर लेना आप लोग, और यही आएगा। तो डबल हेलिक्स किसने दिया था? 1953 में वाटसन एंड क्रिक दिया था, वाटसन एंड क्रिक ने दिया था। और किसके हेल्प से दिया था? Based on the x-ray diffraction data. और ये किसने दिया था? Maurice Wilkins and Rosalind Franklin. तो सीधा सीधा याद रखना, कॉन्सेप्ट के लिए आपका मैंने बता दिया इतना सारा कुछ, बट आप लोग सीधा याद रखना डबल हेलिक्स किसने दिया था, तो वाटसन एंड क्रिक ने दिया था। अब जब डबल हेलिक्स इन लोगों ने पता लगाया था, तो डबल हेलिक्स में पता लगाते समय इन लोगों ने पता लगाया था कि जो डीएनए है वहाँ पर रेप्लिकेशन होता है, तो उसको नाम दिया था रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए। तो रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए नाम आया तो इसको तो भैया एक्सपेरिमेंटल प्रूफ भी चाहिए, तभी तो इसकी थीसिस बनेगी। तो एक्सपेरिमेंटल प्रूफ किया था जिसे हम लोगों ने पढ़ा और हम लोग पढ़ते हैं, और उन लोगों ने बताया semi conservative DNA replication experimental proof, semi conservative DNA replication, DNA replicates semi conservatively, ठीक है। ये किसने दिया था experimental proof? Matthew Meselson and Franklin Stahl 1958 में, ठीक है। तो थोड़ा आगे चला गया मैं, बट वो मिलेगा, ठीक है, केजीएफ की तरह शायद आप लोगों को लग रहा होगा। तो केजीएफ मूवी देखोगे तो उसमें देखते हो ना, आगे चला जाता है बहुत, तो आएगा वो भी आएगा, पीछे आते हैं। Unequivocal proof that DNA is genetic material, Hershey and Chase, किसने दिया था? Hershey and Chase. फिर से और थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन किसने दिया था? 1928, बहुत ही इम्पॉर्टेंट वो थ्योरी था और एक्सपेरिमेंट था फ्रेडरिक ग्रिफिथ। तो सारा कुछ पढ़ लेना एनसीईआरटी में, मैं भी सारा कुछ करवाऊंगा, बट सिर्फ नेम याद करो, इस वीडियो में नेम इंपॉर्टेंट है, वो डायरेक्ट नेम पूछेंगे। तो ट्रांसफॉर्मेशन एक्सपेरिमेंट किसने दिया था 1928 में? Frederick Griffith. Unequivocal proof that DNA is genetic material, Hershey and Chase, ठीक है, दो नेम है ये दो इंसान के।
1952 में। Biochemical nature of transforming principle in Griffith experiment, genetic material was thought to be a protein, किसने किया था? Oswald Avery, Colin MacLeod and MacLean McCarty. 2016 में पूछा गया है। ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं 2018, 2016, 2015, 2020, 2019, सारा क्वेश्चन पूछा गया है रिसेंटली पाँच से छः साल में, ठीक है। तो ये देख लेना। रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए का जो अभी बताया आपको कहानी, वो पॉइंट है यहाँ से, ठीक है। तो रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए का जो थ्योरी था, जो कॉन्सेप्ट था, वाटसन एंड क्रिक ने दिया था और एक्सपेरिमेंटल प्रूव किया था that DNA replicate semi conservatively, Matthew Meselson and Franklin Stahl 1958 में। विसिया फैबा टेलर ने दिया था 1958, NEET 2016 फेज 2 का question. The experiment prove that the DNA in chromosomes also replicate semi conservatively, ठीक है डॉक्टर साहब, अभी तक आपको समझ में आ रहा होगा सारा कुछ। तो आगे देखते हैं, विसिया फैबा किसने दिया था? टेलर ने दिया था 1958 में, ठीक है। पढ़ लेना, सारा कुछ एनसीईआरटी में दिया हुआ है, इसका कॉन्सेप्ट ज़्यादा कुछ है नहीं, अगर एनसीईआरटी देखोगे तो वहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है, मैं बता देता हूँ पढ़ के आप लोगों को, ठीक है। क्या लिखा हुआ है? Very similar experiment involving use of radioactive thymidine to detect distribution of newly synthesized DNA. जो डीएनए होते हैं डबल फ्रेगमेंट होते हैं, डबल हेलिक्स आया, और जो डबल हेलिक्स में एक एक हेलिक्स ब्रेक करते हैं, ब्रेक करके रेप्लिकेशन स्टार्ट होती है, ठीक है। तो DNA in the chromosome, newly synthesized DNA in the chromosomes was performed on Vicia faba, faba beans बोलते हैं, by Taylor in 1958. The experiment proved that the DNA in chromosomes also replicate semi-conservatively. जो क्रोमोसोम्स में डीएनए होते हैं वो भी सेमी कंजर्वेटिवली रेप्लिकेशन शो करता है, ठीक है। लैक ओपेरन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें स्ट्रक्चरल जीन और फलाना ढिमकाना बहुत कुछ होता है, negative lac operon, positive lac operon, oppressor क्या होता है, ठीक है, ये सारा कुछ होता है, वो मैं करवा दूंगा, टेंशन ना लो। तो वो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए बता दिया यहाँ पे। तो लैक ओपेरन किसने दिया था? Francis Jacob and Jacques Monod. DNA fingerprinting Alec Jeffrey. DNA fingerprinting किसने दिया था? Alec Jeffrey. DNA, DNA किसने बताया था? फ्रेडरिक मिशर 1869, और ही नेम्ड it as nuclein. Chargaff's rule important है, 2021 में क्वेश्चन आ सकता है चारगाफ्स रूल पे। तो एडेनाइन एंड थाइमिन में जो बॉन्ड होते हैं कितने होते हैं? दो बॉन्ड होते हैं। एडेनाइन एंड थाइमिन मिलकर के बॉन्ड बनाता है, दो बॉन्ड होते हैं। डबल हेलिक्स पढ़ोगे तो डबल हेलिक्स में आप लोगों का जो डीएनए है फ्रेगमेंट वो कनेक्टेड होते हैं एडेनाइन थाइमिन डबल बॉन्ड से और गुआनाइन साइटोसिन ट्रिपल बॉन्ड से, ठीक है। तो चारगाफ्स रूल से 2021 में क्वेश्चन आने की संभावना 99.9% है। तो इरविन चारगाफ ने दिया था, इसे पढ़ लेना। A plus G divided by T plus C equal to one, देख लेना अच्छे से। कोडोन वाज अ ट्रिपलेट, अब ये इसलिए लिखा because genetic code के बारे में दो साइंटिस्ट, एक थे बाहर के और एक थे इंडियन बॉर्न अमेरिकन या इंडियन अमेरिकन नहीं, इंडियन बॉर्न अमेरिकन ही बोलते हैं इसे।
साइंटिस्ट, ठीक है, हर गोविंद खुराना, नोबेल प्राइज़ इन्हें मिला था, जिन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, केमिकली एक्सपेरिमेंट किया था जेनेटिक कोड पे, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट है, नोबेल प्राइज़ मिला, सो इम्पोर्टेंट है। तो जेनेटिक कोड की डिस्कवरी अगर किसी इंडियन ने की है तो वो है Har Gobind Khorana. Laws of inheritance में दो तीन क्वेश्चन पूछते हैं। एक तो ग्रिगोर मेंडल, सात साल की एक्सपेरिमेंट थी 1856 से लेकर के 1863, गार्डन पीस पे किए थे, ट्रेट वगैरह सारा कुछ क्रॉसिंग क्रॉसिंग निकाल करके, टॉल ड्रॉफ और न जाने क्या क्या था उसमें, ग्रीन येलो, ठीक है, रिंकल्ड राउंड सारा कुछ बता रखा है मैंने। तो वो किसने किया था, नॉर्मली याद रखना कि लॉज ऑफ मेंडल और लॉ ऑफ इनहेरिटेंस किसने दिया था, ग्रिगोर मेंडल, सात साल का एक्सपेरिमेंट किया था पीस पे 1856 से 1863। पूछते हैं ये ईयर जो है ना वो लोग पूछते हैं, 2017 में ईयर पूछा गया था, सो याद रखना। रीडिस्कवरी ऑफ मेंडल, मेंडल तो भैया सब कुछ करके चले गए बट दुनिया में मालूम ही नहीं कि मेंडल ने कुछ किया था। तो फिर तीन लड़के आए, de Vries, Correns and von Tschermak, Tschermak जो भी है वो देख लेना, ठीक है, टिशर मैक समथिंग वो होगा पक्का, अगर सही नेम देखा जाए ना तो ये जिस देश के हैं वही बता सकते हैं, ठीक है। 1900 में इन लोगों ने दिया था। क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस का जो कॉन्सेप्ट है वो दिया था, मेंडल्स लॉ के कारण ही ये कॉन्सेप्ट आया था। सटन एंड वॉवरी ने सारा कुछ किया तो उन लोगों को मालूम चला कि ऐसा भी होता है, तो क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस का नाम दिया। फिर इस पे एक्सपेरिमेंटल प्रूफ किया था थॉमस हंट मॉर्गन ने, और थॉमस हंट मॉर्गन ने लिंकेज की भी डिस्कवरी की थी। और जो मेल एंड फीमेल में हम लोग एक्स क्रोमोसोम्स वाई क्रोमोसोम्स पढ़ते हैं, एक्स क्रोमोसोम्स की डिस्कवरी और एक्स क्रोमोसोम्स बताने वाले जो इंसान और व्यक्ति थे 1891 में हैनकिंग, ठीक है, किसने बताया था, हैनकिंग। तो यहाँ हो गया आप लोगों को एक क्वेश्चन मिल गया, ठीक है। तो ठीक है, तो यही था साइंटिस्ट का नेम और इम्पोर्टेंट डिस्कवरीज, ठीक है डॉक्टर साहब। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक ना। रिवाइज़ कर लेना एक बार, एक बार में याद नहीं होगा, दो तीन बार पढ़ लेना, हो जाएगा सारा कुछ। और एक बार एन सी ई आर टी में भी देख लेना सारा कुछ, सारा कुछ एन सी ई आर टी में मिल जाएगा। एक बार एन सी ई आर टी पढ़ लेना, कॉन्सेप्ट थोड़ा गेन करोगे तो बहुत ईजिली याद हो जाएगा। So thanks and best of luck for your exam. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।